जय श्री गणेश दोस्तों, welcome to Diamond Classes. मैं अर्जुन खरे आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Diamond Classes में स्वागत करता हूं। जैसे कि आप सभी को पता है कि भैया चैलेंज सीरीज आप लोगों के लिए चल रही है, जिसका आज है सही है सेकंड पार्ट। ठीक है, पहला पार्ट हम लोग बना चुके हैं फ्रेंड। पहले पार्ट को इतना सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जिसने नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, सभी को पता है यहाँ पे भैया पचास महत्वपूर्ण प्रश्न दिए जाते हैं, जिसमें से आपको चालीस सही करके बताने हैं। ठीक है, और ये सभी के लिए खुला चैलेंज है फ्रेंड, ध्यान रखिए एकदम खुला चैलेंज। ठीक है, अपने ईगो पे लेके आपको इसको सॉल्व करना है। तो चलिए आज का स्टार्ट करते हैं हमारा सेकंड, ठीक है, सेकंड चैलेंज आप लोगों के लिए इस सीरीज का। चलिए बहुत ही शानदार क्वेश्चन बताएंगे इसका और उत्तर फटाफट सभी लोग करेंगे। तो पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने आ गया है, भारत के संविधान में कौन सा संशोधन सबसे विस्तृत था? तो कौन सा संशोधन सबसे विस्तृत था फ्रेंड बताएंगे, इसका नॉर्मल सा क्वेश्चन है। चलिए बिल्कुल सभी लोग यहाँ पे सही कह रहे हैं भैया, बयालीसवां संशोधन, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, सूर्योदय को देखने वाला सबसे पहला भारतीय राज्य कौन सा है? तो सूर्योदय को देखने वाला सबसे पहला राज, भारतीय राज्य कौन सा है? सही उत्तर है अरुणाचल प्रदेश, ऑप्शन बी बिल्कुल सौ प्रतिशत सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, ठीक है, इकबाल पुरस्कार डैश में उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है। तो किस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए इकबाल पुरस्कार दिया जाता है? तो बिल्कुल सही उत्तर होगा इसका उर्दू साहित्य। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला भोपाल संभाग का नहीं है? बताइए कौन सा भोपाल संभाग का जिला नहीं है इसमें से? तो बिल्कुल सही उत्तर है आप लोगों के माइंड में जो भी आया है देवास, बिल्कुल सही कह रहे हैं, देवास इसका राइट उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, भैया ब्रिटिश भारत में सिविल सेवाओं के पिता कौन कहलाते हैं? तो बताइए ब्रिटिश भारत में सिविल सेवाओं के पिता कौन कहलाते हैं? और बिल्कुल सही उत्तर आप लोग जो सोच रहे हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं फ्रेंड्स। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने आ गया है, किस खिलाड़ी को दी विजर्ड कहा जाता है? तो कौन से खिलाड़ी है जिनको दी विजर्ड कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है, सभी लोग जानते हैं, बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद। ठीक है, चलिए अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो सभी लोग लाइक करते चलेंगे। देखिए लाइक करने से ये पता चलेगा कि आपको ये चैलेंज सीरीज बहुत पसंद आ रही है। और अगर कोई नया व्यक्ति देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे और सभी लोग उसको शेयर जरूर करेंगे चैलेंज सीरीज को, जिससे आगे आपके लिए और भी सारी चैलेंज सीरीज की वीडियो आती रहे। चलिए अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने भैया, ठीक है, बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है। आंध्र प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम सामान्यतः तेलंगाना अधिनियम के रूप में ज्ञात इस वर्ष पारित किया गया था। तो कौन से वर्ष में पारित किया गया था? सभी को पता है भैया, तेलंगाना अधिनियम 2014, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने बहुत ही प्यारा सा, पौंडीचेरी के उपराज्यपाल कौन है? तो भैया वर्तमान में पौंडीचेरी के उपराज्यपाल कौन है, जिसको आप लोग इंग्लिश में लेफ्टिनेंट गवर्नर कहते हैं? बिल्कुल तमिलिसाई सौंदरराजन। ठीक है, तमिलिसाई सौंदरराजन बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन ए इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सा। चलिए बिल्कुल बताएंगे यहाँ पे, पांडव गुफाएं देश में पाई जाती है। तो पांडव गुफाएं कहाँ पाई जाती है फ्रेंड्स? चलिए इसका उत्तर होगा पचमढ़ी, ऑप्शन डी बिल्कुल सौ पे सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, चलिए अगला क्वेश्चन इस प्रकार से कि इन्फोसिस इन्फोसिस के संस्थापक कौन है? तो इन्फोसिस के संस्थापक कौन है फ्रेंड? बिल्कुल नारायण मूर्ति, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन, जिसका मुझे इंतजार था सभी लोगों को, क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है। ध्यान से सुनेंगे इसको और ध्यान से पढ़ेंगे। लोकसभा के दो सत्रों के बीच समय अंतराल इससे अधिक नहीं हो सकता है। किससे अधिक नहीं हो सकता है? तो सही उत्तर है छः महीने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन बताएंगे इसके, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? बिल्कुल जहाँ पे जो लोग भी सोचे हैं वॉरेन हेस्टिंग, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, भारत के बताएंगे इसका उत्तर क्या होगा। भारत का सबसे पुराना फुटबॉल, भारत का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट है। तो कौन है भारत का सबसे पुराना टूर्नामेंट? ठीक है, बिल्कुल डूरंड कप, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, डूरंड कप। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल अगला क्वेश्चन आ गया है न्यू, ठीक है, राज्य पुनर्गठन अधिनियम देश को प्रभाव में आया था। बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है, मेरे ख्याल से इस चैलेंज सीरीज का सबसे इजी क्वेश्चन है। एक नवंबर 1956, ऑप्शन बी बिल्कुल सौ पे सटीक उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, ठीक है, तमसा, तमसा, ठीक है, तमसा नदी, तमसा जिसको तारो भी बुलाया जाता है, कहाँ से उत्पन्न होती है? तो बताएंगे तमसा नदी को ही टोंस नदी कहते हैं। ये कहाँ से उत्पन्न होती है? सतना से, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन, शब्द ग्रैंड स्लैम किस खेल के साथ जुड़ा हुआ है? तो ग्रैंड स्लैम शब्द किस खेल के साथ जुड़ा हुआ है? सही उत्तर होगा इसका टेनिस, ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, बहुत ही मासूम सा क्वेश्चन जिसका उत्तर आप लोग सभी लोग एक पल में दे देंगे। मध्य प्रदेश विधान भवन को किसने अभिकल्पित, ठीक है, अभिकल्पित किया था? तो किसने किया था? सभी को इसका उत्तर पता होगा, बिल्कुल चार्ल्स कोरिया, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने भैया, कौशक महल डैश में स्थित है। कौशक महल कहाँ पर स्थित है फ्रेंड्स? बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप लोग, ऑप्शन डी बिल्कुल चंदेरी इसका राइट उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है? बेंगलोर, बिल्कुल सही जवाब है इसका बेंगलोर। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, छत्तीसगढ़ का राज्य पशु कौन सा है? तो छत्तीसगढ़ का राज्य पशु कौन सा है? बिल्कुल जंगली भैंस इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, चलिए अगला क्वेश्चन आ गया है भैया, इन देशों में से कौन सा भारत की सीमा को नहीं छूता है? कौन सा देश नहीं छूता है भारत की सीमा को? तो भैया थाईलैंड नहीं छूता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में कौन सा परमाणु ऊर्जा स्टेशन पूरी तरह से स्वदेशी तकनीक से बनाया गया? तो कौन सा भैया परमाणु ऊर्जा जो स्वदेशी तकनीक से बनाया गया है? कल्पक्कम, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है, कल्पक्कम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, वेंकट रामाकृष्णा निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में अपने कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार जीता? तो भैया वेंकट रामाकृष्णा को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था? बिल्कुल रसायन, ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, वह काल जिसे हिंदू धर्म का स्वर्ण युग कहा जाता है, निम्न में से किसके शासन के अधीन था? <coughs> किसके शासन के अधीन था फ्रेंड्स? बिल्कुल गुप्त शासन के अधीन था, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आप लोगों के सामने, ठीक है, बहुत ही अच्छा और बहुत ही फेमस सा क्वेश्चन है ये वाला, देखते हैं कौन इसका उत्तर कर पाता है। मिल्क मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसको जाना जाता है? तो सभी को पता है वर्गीस कुरियन, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है वी कुरियन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, लगभग बताएंगे इसका उत्तर।
लगभग 90 परसेंट भारत का व्यापार मात्रा द्वारा और 70 परसेंट मूल्य द्वारा निम्न में लाया जाता है। बताइए कौन सा लाया जाता है फ्रेंड्स? ठीक है, कौन सा लाया जाता है बताएंगे। बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप लोग, समुद्री परिवहन। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, समुद्री परिवहन। ठीक है, वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे फ्रेंड्स। ठीक है, क्योंकि लाइक करने से हमें पता चलेगा कि कितने लोगों को चैलेंज सीरीज चाहिए। ठीक है, तो भले आपको क्वेश्चन 25 बने, 30 बने, 50 में से, पर आपको लाइक ज़रूर करना है, लाइक करना नहीं भूलना है, जिससे हमें पता लगेगा इतने लोग अगले चैलेंज सीरीज का इंतजार कर रहे हैं। और शेयर करना कोई नहीं भूलेगा, ठीक है, शेयर भी करते चलना है आप सभी को। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने आते हुए, भारत की कोकिला कौन थी? तो भारत की कोकिला कौन थी फ्रेंड्स? तो सभी को पता है भैया सरोजिनी नायडू। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, सरोजिनी नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, इनमें से एक प्रतिवर्ती परिवर्तन है, रिवर्सिबल प्रोसेस। बताइए इनमें से एक कौन सी रिवर्सिबल प्रोसेस है? तो सभी का उत्तर बिल्कुल सही है, बर्फ का पिघलना। ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, भारत का राष्ट्रीय फूल है। तो भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? कमल, बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है भैया हमारा, ठीक है, सत्य हरिश्चंद्र इनके द्वारा लिखा गया था। तो किसके द्वारा लिखा गया था? भारतेंदु। ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। ठीक है, निम्नलिखित में से बताएंगे मध्य प्रदेश की मार्शल आर्ट एकेडमी स्थित है, तो कहाँ पर है? इनमें से मध्य प्रदेश की मार्शल आर्ट एकेडमी कहाँ पर है? बिल्कुल सही जवाब पे भोपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश के कौन से राज्यपाल लोकसभा के अध्यक्ष रह चुके हैं? तो कौन से राज्यपाल लोकसभा के अध्यक्ष रह चुके हैं? तो बलराम जाखड़। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में है, तो भारतीय संविधान में बताइए कितनी अनुसूचियां हैं? सीधी लैंग्वेज में पूछा है, सभी को पता है बारह अनुसूचियां हैं। ऑप्शन ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, अगला क्वेश्चन आ गया भैया, जहांगीर का जन्मजात नाम क्या है? तो जहांगीर के जन्मजात नाम क्या है? सभी को पता होना चाहिए और सभी को पता भी होगा, सलीम। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, सूचना का अधिकार अधिनियम भारत संसद द्वारा देश में पारित किया गया था। राइट टू इंफॉर्मेशन कब पारित किया गया था? बिल्कुल 2005। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, बहुत ही प्यारा सा, ठीक है, आंध्र प्रदेश की, की एक नृत्य शैली के लिए जाना जाता है। कौन सी नृत्य शैली के लिए आंध्र प्रदेश जाना जाता है? सभी को पता है कुचिपुड़ी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी को ही देव नृत्य भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, डैश तह पर्वत नाम से भी जाना जाता है। बताएंगे इसका उत्तर क्या होगा फ्रेंड? बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन है ये वाला। तह पर्वत के नाम से हिमालय को जाना जाता है, बिल्कुल ऑप्शन ए इसका राइट उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। ठीक है, जहांगीर जहांगीर महल डैश में स्थित है। तो जहांगीर महल कहाँ पर स्थित है? ओरछा, बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, भीमबेटका की पूर्व ऐतिहासिक गुफाओं की खोज किसने की थी? तो किसने की थी? बिल्कुल बी एस वाणक्कर। ठीक है, वाणक्कर बिल्कुल सही जवाब है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, बहुत ही प्यारा सा प्रश्न है ये, राष्ट्रीय सेवा, ठीक है ध्यान रखेंगे, राष्ट्रीय सेवा योजना के स्वयंसेवक और राष्ट्रीय सद्भावना योजना को विलय कर बना दिया गया था। क्या बना दिया गया था? राष्ट्रीय युवा कोर योजना, राष्ट्रीय युवा कोर योजना बना दिया गया था। ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया आपका बहुत ही प्यारा सा। ठीक है, निम्न में से कौन सी एक नकदी फसल नहीं है? तो कौन सी एक नकदी फसल नहीं है? देखते क्वेश्चन पढ़ते सी उत्तर आ गया आपका बिल्कुल डी, गेहूं, क्योंकि मैंने बता रखा है रबी के पेट में गैस हो गई थी। ठीक है, उम्मीद है आपने क्लासेस अटेंड करी होगी तो इसका अर्थ समझ गए होंगे आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला सागर संभाग का नहीं है? तो बताएंगे सागर संभाग का जिला कौन सा नहीं है? सही उत्तर होगा सतना। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही प्यारा सा, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? बिल्कुल यहाँ पे जो सोच रहे हैं भैया लॉर्ड विलियम बेंटिक, बिल्कुल सही सोच रहे हैं। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक और शेयर करना कोई नहीं भूलेगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, काफ़ी सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे हमारे चैनल पे। अगला क्वेश्चन है, ठीक है, चलिए बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन आप सभी के सामने आ गया है। ठीक है, किस फुटबॉल खिलाड़ी ने भारत के लिए 100 से अधिक अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले हैं? तो भैया किसने खेले हैं? ठीक है, कौन से खिलाड़ी ने खेले हैं? बिल्कुल बाइचुंग भूटिया, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है भैया बाइचुंग भूटिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। ठीक है, विक्टोरिया टर्मिनल, ठीक है, विक्टोरिया टर्मिनल डैश में स्थित है। तो भैया कहाँ पर स्थित है विक्टोरिया टर्मिनल? बिल्कुल मुंबई में स्थित है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, बहुत ही प्यारा सा प्रश्न, भारत की पहली परमाणु शक्ति को दिया गया था, बताइए पहली परमाणु शक्ति डैश को दिया गया था उपनाम, किसको दिया गया था उपनाम? बिल्कुल स्माइलिंग बुद्धा, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, ठीक है, बहुत ही प्यारा सा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन बाघ प्रिंट सेल के लिए जाने जाते हैं? तो कौन जाने जाते हैं बाघ प्रिंट सेल के लिए? मोहम्मद यूसुफ खत्री, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सौ पे सटीक उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन, ठीक है, बिल्कुल अगला क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आ गया है आप सभी के स्क्रीन पे, बहुत ही प्यारा सा, कूनो वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो कूनो वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? श्योपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन आप लोगों के लिए, ठीक है, अग्नेसे अग्नेसे गोगांशे बोझियू को मुख्य रूप से डैश के रूप में जाना जाता है। ये वाला क्वेश्चन इस चैलेंज सीरीज का सबसे टफेस्ट क्वेश्चन, इजी भी और टफेस्ट भी। मदर टेरेसा, बिल्कुल मदर टेरेसा का नाम सबने सुना है, बस ये जो नाम है वो आपने पहली बार सुना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लेंगे इसको कहीं। चलिए बिल्कुल अगला क्वेश्चन अभी आपका, पूर्व घाट में उच्चतम बिंदु है, तो पूर्वी घाट में उच्चतम बिंदु कौन सा है? महेंद्रगिरी, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पे महेंद्रगिरी, ठीक है। अगर वीडियो देखिए 50 क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं, ठीक है, वीडियो पसंद आ रहा हो, ठीक है, वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। ये देखिए आपका साइंस का टेस्ट हुआ है, जिसने भी नहीं दिया है, टॉप डेढ़ सौ प्लस क्वेश्चन इसमें करण सर ने लिए थे, एक से बढ़ के एक क्वेश्चन से जरूर जिसने भी टेस्ट नहीं लगाया है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग लगा लेंगे। और सभी लोग लाइक करे बिना नहीं जाएंगे फ्रेंड, लाइक ये बताएगा कि आपको नेक्स्ट चैलेंज सीरीज चाहिए कि नहीं चाहिए। और ये चैलेंज सीरीज अगर आपका रिस्पॉन्स बना रहा तो एग्जाम होने तक आपकी चैलेंज सीरीज चलती रहेगी यूं ही। तो कुछ भी हो जाए पर लाइक करना मत भूलिएगा, लाइक करने से ये पता लगेगा कि आपको चैलेंज सीरीज चाहिए। इतने लोग हैं जो लाइक हमारे चैलेंज सीरीज को पसंद कर रहे हैं, ठीक है। थैंक यू, जय श्री गणेश, धन्यवाद।